उसको लेकर विपक्ष पर प्रहार किया जा सकता है लेकिन मैं आपसे समझना चाहूंगी जहां एक तरफ बीजेपी बात करती है ज्यान की यानि की गरीब हो युवा हो नारी हो एगरिकल्चर हो किसान हो बीजेपी बात करती है लेकिन ठीक ऐसा ही मेनिफेस्टो कॉंग्रेस ने भी जारी किया है तो आखिर उसमें इस्लामिक बू जो आ रही है पीम मोदी को आखिर इसा क्यों क्या कमी ऐसी या क्या ऐसा बादा कर दिया उस मेनिफेस्टो में कॉंग्रेस ने जिसके जरिए तुष्टी करन कर जिक्र किया जा रहा है किसी दूसरे वर्ग के लोगों क साधने की कोशिश का आरोप लगाया जा रहा है कॉंग्रेस पर जी देखिए जो एक मुख्य जो प्रिफरेंस है दोनों में वो यह है कि देखिए पीम मोदी जी हमेशा कहते है सब का साथ सब का विकास और उनका ये मानना है और भारती जंटा पार्टी का वो जो उनका ये ह तो उनका ये ही एक मानना है कि अगर हम कोई एक स्कीम या पॉलिसी लाएं तो उसमें सब का भला होगा तो उसमें हर कोई वर्ग आ जाएगा तो आपको हर एक वर्ग के लिए अलग-अलग करके उनके लिए स्कीम बनाने की कोई ज़रूत है नहीं तो ये जो है उनका मानना तो मुझे लगता है कि यह उनका बोटी बैलन्स तरीके से उन्होंने सोचा हुआ है तो उन्होंने जो इक नोमिकल यह वीकर सेक्शन के लिए थे उन्होंने एक अलग प्राउधान किया था जो आज से लिए जो Χॉंच भी बात कर रही है लिकिन उन्होंने जो बात की तो खॉछे करें लग मिलेंगे उनके मतलब यह सब जो है विखे तो उनको ये कोई खास वजह थी नहीं कि उनको कॉछा करकर केलब करें थो बहुत, सभी जात्राओंंगं सभी बैण सोचेगर वह खास करके कुछ वर्वों के लिए कहते हैं जैसे जमो कश्मिर में भी वो कहते हैं कि हम उधर वो स्टेट हुड की बात करते हैं तो यह लगता है कि बाटनी की राजनीती हो रही है कॉंग्रिस की तरफ से जबकि मोदी सबका सोचते हैं आप यह कहना चाहरे हैं ठीक है आपके साथ अगरों से रूबरू करा देते हैं उत्तर प्रदेश की बात करते हैं उत्तर प्रदेश के मुखिया योग